wow creation चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि अगर आपको स्वस्थ रहना है तो आपको कौन कौन सी चीजें अपनानी चाहिए अपनी लाइफ में, अपनी दिनचर्या में, ताकि आप बिल्कुल फिट रह सके और आपको कोई बीमारी परेशान ना करे, आप सारी बीमारियों से मुक्त रहे। तो चलिए देखते हैं कि आज का वीडियो क्या है। बहुत ही यूजफुल है, क्योंकि अगर सभी व्यक्ति इस तरह से अपनी दिनचर्या बना लेते हैं तो बिल्कुल स्वस्थ रहते हैं और उन्हें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं लगती। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारे वीडियो मिल सके और अच्छा लगता है वीडियो तो इसे लाइक करें और इसे शेयर। तो रहने के छोटे छोटे से टिप्स है, अगर आप बिल्कुल स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आप भी इन सारी चीजों को फॉलो कर सकते हैं और बहुत ही आसान है अपनी जिंदगी को अच्छा बनाना। यानी सभी लोग चाहते हैं कि हमें कोई बीमारी ना लगे, लेकिन उसके लिए कोई उपाय नहीं करना चाहता। इसके लिए आपको कोई ऐसे उपाय नहीं करने हैं, बस कुछ खाने पीने का ध्यान रखना है, अपनी दिनचर्या को कुछ सिस्टम से चलाना है और अपनी जिंदगी के अंदर अपने छोटे मोटे से कुछ ऐसे नियम बनाने हैं जिन नियमों के आधार पर अगर हम हमारे जीवन को जीते हैं तो हमारा जीवन बिल्कुल स्वस्थ बन जाता है। देखिए, किसी भी काम को करने से, उसे सोचने से पूरा नहीं होता, उसके लिए हमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, तभी जाकर के हम किसी काम तक पहुंच सकते हैं। अगर आपको भी स्वस्थ रहना है तो आपको भी ऐसे मन के अंदर पहले एक मन बनाना होगा कि मैं, मुझे भी स्वस्थ रहना है, मुझे इन सब चीजों को फॉलो करना है। अगर आप ये अपने मन के अंदर बना लेते हैं तो आप उस लक्ष्य तक जरूर पहुंच सकते हैं। अगर जीवन में अगर आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे मन को पहले सुदृढ़ करना पड़ता है, उसके लिए मजबूती लानी पड़ती है कि मैं उस काम को कर सकता हूँ और करके रहूंगा, तभी कुछ कर पाते हैं। किसी के भी वीडियो को आप सुन लीजिए या फिर अपने जीवन में जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे तब तक किसी भी चीज में बदलाव लाना मुश्किल है। स्वस्थ रहना चाहते हैं तो ये छोटे छोटे से उपाय, ये छोटी छोटी सी चीजें अपने जीवन में उतार लीजिए। पहले तो आपको जल्दी उठने का नियम बनाना है, चाहे सर्दी का मौसम हो, गर्मी हो या बारिश हो, जल्दी उठने से समय होता है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ऐसे में अगर आप सुबह जल्दी उठते हैं तो आप खुद देखेंगे कि आपके अंदर एक वाइब्रेशन है वो बहुत ही अलग है, पॉजिटिविटी आपके इर्द गिर्द घूम रही है, आपके अंदर एक खुशी का माहौल है, आप अपने आप में बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे। सुबह सुबह जल्दी उठने से आप देखेंगे कि आपके शरीर की बहुत सारी बीमारी तो अपने आप ऐसे ही खत्म हो गई है। पहले के लोग सभी, आप सभी जानते हैं कि पहले के जो लोग होते थे वो बहुत जल्दी उठते थे, यानी कि चार बजे पांच बजे वो उठ जाते थे, उनका उठने का वही समय होता था। आजकल की दुनिया में भागा दौड़ी के कारण या फिर ज्यादा मोबाइल चलाने से, टीवी में प्रोग्राम ज्यादा देखने से या फिर मार्केट जाने से, शॉपिंग करने जाने से या कहीं भी घूमने फिरने जाने में अपना समय व्यतीत करने लगे। ऐसे में वो आप देखेंगे कि सही समय से ना तो सोते हैं और ना ही सही समय से उठते हैं। लेकिन अगर आपको स्वस्थ रहना है तो सबसे पहला नियम यही होना चाहिए कि आपको जल्दी उठना है।
अगर आप चार बजे नहीं उठ सकते हैं तो पाँच, साढ़े पाँच तक बहुत होता है। इतने में अगर आप उठते हैं तो आप देखेंगे कि आपका एक जो जीवन है वो बहुत ही अच्छी लाइन पर चलने लगती उठते हैं तो हमारे जीवन में अपने आप ही खुशियाँ आने लगती है। ये बात मैंने खुद भी नोटिस करी है, क्योंकि ज़्यादा लेट उठने से हमारे अंदर आलस्य आ जाता है। हम किसी भी काम को सही समय पर निपटा नहीं सकते, ना ही हम सही ढंग से खाना खाते हैं, ना ही पूरा काम घर का सही ढंग से निपटता है। लेकिन आप जल्दी उठेंगे तो आप देखेंगे कि आपका सारा काम समय पे हो गया है, आपको रेस्ट करने का समय भी मिला है, आपको मोबाइल चलाने का समय भी मिला है और आप अच्छी नींद भी ले रहे हैं। तो अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं, किसी बीमारी को अपने पास नहीं दे लाना चाहते तो आप सबसे पहले जल्दी उठे। आज ये वीडियो देख करके आप लोग भी सोचेंगे कि कल मैं जल्दी उठूँगा, इसके लिए शायद आप अलार्म भी लगाएँगे, लेकिन अलार्म तो बहुत सारे लोगों के ऐसे ही बजते रहते हैं, उनको बंद कर देंगे और वापस वो सो जाएँगे। अगर आपको मन में है कि नहीं मुझे सच में जल्दी उठना चाहिए, मुझे स्वस्थ रहना है, आजकल आपने देखा है कि बीमारियों के कारण बहुत सारे लोग जो है वो डॉक्टरों के चक्कर काटते रहते हैं। ऐसे में अगर आप नहीं चाहते कि डॉक्टर के पास जाए, आप बिल्कुल फिट रहे और अपने परिवार के सभी सदस्यों को अगर आप स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आप सुबह जल्दी उठा कीजिए। सबसे पहले जल्दी उठने से आपकी दिनचर्या अच्छी शुरुआत होगी और आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। तो हमारा पहला पॉइंट यही है कि सुबह जल्दी उठना। यह नियम है कि अगर आप योग की तरफ बढ़ेंगे तो ये आपके लिए भी अच्छा है, आपके परिवार के लिए भी अच्छा है। योग करने से आप देखेंगे कि आपके अंदर जो एनर्जी है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, आपके अंदर ऐसी ऊर्जा आती है कि आप पूछेंगे नहीं, मतलब आप देखेंगे कि आपके अंदर क्या हो रहा है। सुबह से लेकर आप शाम तक थकान फील नहीं करेंगे। तो योग तो सारी बीमारियों को मिटाने का एक साधन है। अगर कोई भी इंसान योग की तरफ बढ़ता है तो अगर मन में भी अगर उसने सोच लिया कि मुझे योग करना है तो वो बहुत सारी बीमारियों से ऐसे ही जीत जाता है। तो योग करने का एक नियम बनाइए कि सुबह सुबह आप योग जरूर करें। योग करने से ऊर्जा मिलती है, योग करने से आपको पावर बढ़ती है, योग करने से आपका इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ता है। मतलब मैं ये तो कह ही नहीं सकती कि योग करने से आपको कोई नुकसान होगा। योग करने से आपको सिर्फ और सिर्फ फायदा ही मिलेगा। योग करने से आप अपने आप में एक एनर्जी अच्छी महसूस करेंगे, आपकी अच्छी सोच बनेगी, आप बहुत ही अच्छा दिन व्यतीत करेंगे। ज्यादा समय नहीं दे सकते हैं, आपका वर्क ऐसा रहता है, तो आप सिर्फ और सिर्फ आधा घंटा एक घंटा अपने शरीर के लिए जरूर दीजिए, क्योंकि जो व्यक्ति अपने शरीर के लिए कुछ करता है वो दूसरों के लिए तो अपने आप ही कुछ ना कुछ कर ही देता है। तो हमेशा पहले आप स्वस्थ रहिए, तभी जाकर के आप अपने परिवार को, अपने घर बार को और सबको अच्छा रख पाए। तो बिल्कुल पुरानी कहावत है कि स्वस्थ जीवन ही सुखी आधार है, स्वस्थ जीवन ही सब कुछ सफलता प्राप्त करवाता है। और जो सभी जानते हैं कि पहला सुख जो होता है वो निरोगी काया है, यानी कि जो भी व्यक्ति स्वस्थ रहता है वो डॉक्टर के पास इसे चक्कर नहीं काटने पड़ते। ये समझ लीजिए कि वो पूरी तरह से स्वस्थ है तो वो सबसे ज्यादा सुखी संसार में है।
क्योंकि आजकल हर घर के अंदर आप देखेंगे कोई ना कोई किसी ना किसी चीज की गोलियां खा रहा है, कोई दर्द के लिए खा रहा है तो कोई किसी बीमारी को मिटाने के लिए खा रहा है, लेकिन योग किसकी तरफ कोई बढ़ना नहीं चाहता। अगर आप योग की तरफ बढ़ेंगे तो आप बिल्कुल स्वस्थ जीवन पाएंगे और आप देखेंगे कि आपके अंदर ही नहीं आपके परिवार के अंदर ही बहुत सारी खुशियां आई है। तो मेरा तो यही मानना है, जो भी मेरे चैनल से जुड़े हैं प्लीज सभी लोग योग जरूर करें। आप ज्यादा समय नहीं दे सकते अपने लिए तो आधा घंटा एक घंटा अपने लिए जरूर निकालें। जब आप सुबह उठते हैं तो सबसे पहले आप आंवला और एलोवेरा का जूस लीजिए, ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। बहुत सारा फाइबर आपको जल्दी से एक साथ मिल जाता है। आप देखेंगे कि आंवला विटामिन सी से भरपूर रहता है, जो बहुत सारी बीमारियों से हमारी मदद करता है। हमारे अंदर एक फटाफट से जो एनर्जी लाने का काम करता है वो सिर्फ एक आंवला होता है। और एलोवेरा का नाम बहुत पहले तो हम शायद इतना नहीं जानते होंगे, लेकिन 10 साल से तो हम इतना अच्छे से जानते हैं। एलोवेरा को घृत कुमारी भी कहा जाता है। ये बहुत सारी बीमारियों में, बहुत सारी मेडिसिन में काम आता है और ये इतना नेचुरल होता है कि इसे आप घर पर ही लगा सकते हैं और इसके पौधे का प्रयोग डेली आप किसी ना किसी चीज में कर सकते हैं। एलोवेरा का सेवन करने से तो आप बहुत सारी बीमारियों से ऐसे ही बचे रह सकते हैं। तो अगर आप सुबह सुबह उठ करके आंवला एलोवेरा का जूस गर्म पानी के साथ लेते हैं तो आपकी बहुत सारी बीमारियां दूर हो जाती है। तो अगर आपको स्वस्थ रहना है तो सुबह सुबह आपको आंवला एलोवेरा का जूस का सेवन जरूर करना। एलोवेरा का जूस सभी लोग कर सकते हैं, यानी कि इस पर कोई पाबंदी नहीं है। अगर आपका बच्चा 10 साल का है तो वो भी आंवला एलोवेरा जूस पी सकता है, और कोई महिला है वो भी पी सकती है, कोई पुरुष है वो भी पी सकते हैं, वृद्ध है वो भी पी सकते हैं। बस सिर्फ और सिर्फ मासिक पीरियड रहता है उस समय पे महिलाएं 5 दिन छोड़ दे, बाकी वो हर समय पी सकती है। और जो महिलाएं गर्भवती होती है या फिर स्तनपान कराती है वो का सेवन ना करें। आपको स्वस्थ रहना है तो आप एक दिनचर्या में ये चीज भी शामिल कर लीजिए कि मुझे आंवला एलोवेरा जूस का सेवन करना। आपने देखा होगा कि लोग खाने के ऊपर बहुत ज्यादा टूटते हैं, यानी कि मैं ये नहीं कह रही कि सभी टूटते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को खाना खाना बहुत ज्यादा पसंद होता है। अगर उनकी थाली के अंदर पूरी थाली भरी हुई रहेगी तो सोचते हैं पहले क्या खाऊं पहले क्या खाऊं, पूरी थाली को देखकर उसे एंजॉय करते हैं। लेकिन एक व्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ खाना भी इतना ही खाना चाहिए जितनी की उसे जरूरत है, यानी कि 2 रोटी से भी पेट भर सकता है, एक छोटी कटोरी से भी पे-, पेट भर सकता है, चावल से भी एक कटोरी दाल ले लीजिए, थोड़ी सी हरी सब्जी ले लीजिए, इतना बहुत होता है एक व्यक्ति के लिए खाना। लेकिन बहुत सारे लोग बहुत सारा खाना खाते हैं, इससे भी आपकी सेहत बहुत ज्यादा बिगड़ती है, यानी कि आपको अपच की शिकायत हो जाएगी, कब्ज की शिकायत हो जाएगी, आपको डाइजेशन सही ढंग से काम नहीं करेगा। तो ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। तो खाना भी आपको बिल्कुल सही ढंग से खाना चाहिए, यानी कि जितनी जरूरत है उतना ही खाना है, बिल्कुल ज्यादा मात्रा में खाना नहीं खाना है। तो अगर स्वस्थ रहना है तो खाने को भी आपको थोड़ा कंट्रोल करना है। की मात्रा हमेशा अपने शरीर में बराबर रखिए, यानी पानी ज्यादा पिए। अगर हो सके तो आप कोई से जूस, लिक्विड, कुछ ऐसी चीजें लीजिए जिससे कि आपका विटामिन, आपके पेट का पानी की कमी होए नहीं। तो पानी की मात्रा हमेशा बढ़ाकर चले। एक व्यक्ति को 8-10 ग्लास पानी डेली पीना चाहिए, और अगर हम नहीं पीते हैं तो पानी की कमी से भी हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां लगने के चांस रहते हैं।
तो अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो पानी की मात्रा अपने शरीर में बराबर। खाने के बाद बैठे नहीं, वॉक करें। सुबह सुबह अगर आप एक्सरसाइज और योग नहीं कर सकते हैं तो टहलने जाए या फिर किसी गार्डन में हरी घास पर चले। तो ऐसे बहुत सारे काम है जो हम स्वस्थ रहने के लिए कर सकते हैं। हमेशा ये बात ध्यान रखिए कि अगर आप स्वस्थ रहेंगे तो आप परिवार को स्वस्थ रख पाएंगे। अगर कोई औरत है घर की, अगर वो स्वस्थ रहेगी तो अपने पूरे परिवार को पूरी तरह से, जैसे फिजिकली, मेंटली, हर तरह से वो उसे अच्छे से केयर कर पाएगी, अपने बच्चों को अच्छी चीजें सिखा पाएगी। तो हमेशा ये बात ध्यान रखिए कि अपने बच्चों को भी योग की तरफ प्रेरित करिए। स्वस्थ रहने के लिए सभी को अच्छा अच्छा काम करना चाहिए जिससे कि सब अच्छे से रह पाए और उनके पास कोई बीमारी ना आए। तो अगर आप भी स्वस्थ रहना चाहते हैं तो ये छोटी छोटी सी चीजें अपने जीवन में जरूर उतारें। सुबह सुबह योग करें, एक्सरसाइज करें, खाने पीने का ध्यान रखें। ये छोटी छोटी बातें हैं जो हम नहीं करते, मतलब जानते सब है लेकिन उसे कोई एक्सेप्ट नहीं करना चाहता। तो ये छोटे छोटे से नियम अगर आप भी अपने घर में बना लेते हैं तो आप देखेंगे कि आप बहुत ही ज्यादा स्वस्थ हैं, आपको किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं लगी। तो अगर आपको छोटी सी बातें पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नए दर्शक सब्सक्राइब करें। Thank you so much.